Hello everyone and welcome back to anybody can learn GK. तो आज इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे December 2020 के Current Affairs, और जितने भी हम यहाँ पे देख रहे हैं हम सब डिस्कस करने वाले हैं, चाहे वो डिफेंस के बारे में हो, books and author, obituaries, award, appointment, summit, national news, state news, sports, और वो भी सब कुछ जो इस के बीच में लिखना मैं भूल गया हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। तो आज हम डिस्कस करने वाले हैं फुल मंथ के Current Affairs December 2020। तो सबसे पहला Current Affairs है Mount Everest declared 86 centimetre taller by Nepal and China. इसका मतलब क्या है अभी, ये भी आप लोग देखकर शायद चौंके होंगे कुछ स्टूडेंट कि ये मैं क्या Current Affairs लेके आया हूँ आज का पहला, कि माउंट एवरेस्ट जो है उसकी हाइट 86 सेंटीमीटर बढ़ गई है, यानी कि लगभग लगभग 3 फीट बढ़ गई है। ऐसा अक्सर हुआ क्यों है भाई? ये होता है भाई प्लेट टेक्टोनिक थ्योरी की वजह से। ये मैं जब ज्योग्राफी करवाऊंगा तब मैं आपको इसके बारे में डिटेल में समझाऊंगा कि प्लेट टेक्टोनिक थ्योरी है क्या। तो 86 सेंटीमीटर जो है पहले से बढ़ गई है, that means total कितनी हो गई है ये। पहले आपने पढ़ा होगा कि अड़ता, sorry double eight four eight metre है, लेकिन अब इसमें point sixty, point eighty six भी ऐड करना पड़ेगा आपको। और लास्ट टाइम जब इंडिया ने मेजर किया था तो 1954 के अंदर किया था, अब जॉइंटली चाइना और नेपाल ने इसको दोबारा से मेजर किया। तो Current Affairs काफ़ी इंपॉर्टेंट है भाई, एग्जाम में आने के चांसेस रहते हैं। और एक चीज़ और, कई बार एग्जाम में पूछ लेते हैं कि नेपाल में इसको किस नाम से जाना जाता है, तो ये जाना जाता है सागर मथा के नाम से। और साथ ही में तिब्बत के अंदर इसको माउंट कोमो लैंगमा के नाम से जाना जाता है। हो सकता है कि प्रोनाउंसिएशन थोड़ी ऊपर नीचे हो, आप लोग इस चीज़ को समझ ही सकते हैं। सेकंड है म्यांमार के पॉल सेन टुआ को गोल्डमैन इन्वायरमेंटल प्राइज 2020 से सम्मानित किया गया है। ये मिला क्यों है? For his effort in promoting the self determination of Karen people, यानी कि वहाँ पर कैरन पीपल के बारे में इसने प्रमोशन किया है, यानी कि उनके जो भी, अ, किस तरह से वो नेचुरल रिसोर्सेज को मैनेज करते हैं उस चीज़ को इनकरेज करने के लिए इनको ये अवार्ड दिया गया है। थर्ड है, एक बुक है जिसका टाइटल है धर्मा, ऑथर किया है अमीश त्रिपाठी ने और उनकी कज़न सिस्टर भावना रॉय ने। तो बेसिकली क्या है कि एक नॉन फिक्शन है, यानी कि कोई मनगढ़ंत कहानी नहीं है ये। और इसकी जो फर्स्ट, इससे पिछली जो नॉन फिक्शन बुक थी उसका नाम था इमोर्टल इंडिया। तो इमोर्टल्स इंडिया के बाद जो 2017 में हुई थी, अब इनकी सेकंड नॉन फिक्शन है जिसके बारे में इसने यानी कि जो हिंदू के धर्म ग्रंथ हैं उनके बारे में बताया हुआ है। तो टाइटल क्या है बुक का? Dharma, decoding the epics for a meaningful life.
नेक्स्ट है Ashraf Patel win social entrepreneur of the year for India 2020। ये फाउंडर मेंबर और बोर्ड मेंबर हैं भाई प्रवाह एंड कॉम म्यूटिनी की। तो ये अवार्ड मिला है भाई अशरफ पटेल को। नेक्स्ट है यूनेस्को ने लॉन्च किया है Bangabandhu award on the creative economy, यानी कि एक नया अवार्ड है जिसका नाम रखा जाएगा भाई बांग्लादेश के, जिनको कि बंगा बंधु, जैसे हमारे इंडिया के अंदर गांधी जी को महात्मा गांधी बोला जाता है, उसी तरह से शेख मुजीबर रहमान को बांग्लादेश के अंदर बंगा बंधु के नाम से जाना जाता है। और दूसरी बात यह है कि ये पहले बार ऐसा हुआ है कि किसी यूएन एजेंसी ने बंगा बंधु के नाम पर कोई अवार्ड रखा है। तो ये अवार्ड का ही नाम है, इनको मिला नहीं है, ये अवार्ड का नाम है। अगले क्वेश्चन पे जाने से पहले भाई अगर आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। इसकी पीडीएफ आपको मिलेगी Telegram पे, डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूंगा। और आप लोग मुझे इंस्टाग्राम पे, फेसबुक पे फॉलो कर सकते हैं। कोई क्वेरी है तो आप लोग मुझे यहाँ पर लिख सकते हैं। ये सारे अकाउंट मैं खुद ही जो है हैंडल करता हूँ। और एक चीज़ और आपसे शेयर करनी थी कि जितने भी मेरे सब्सक्राइबर हैं या नहीं हैं, मान लीजिए अगर 100% लोग वीडियो देखते हैं तो उसमें से सिर्फ 21% ही सब्सक्राइब करते हैं, बाकी के नहीं कर पाते हैं। तो भाई ये आप सब्सक्राइब जरूर किया करें अगर आप देख रहे हैं। नहीं देख रहे हैं तो अलग बात है, लेकिन देख रहे हैं तो और आपको अच्छा लग रहा है तो you should subscribe. उसके बाद है Indian tennis player Ankita Raina win ITF double title in Dubai. Doubles लिखा है, that means भाई दो लोग खेल रहे थे, तो उनकी टीम थी, अंकिता रैना तो हो गई, साथ में उनकी टीम में कौन था भाई और जॉर्जियन पार्टनर कैटरीन जॉर्ज। तो दुबई के अंदर ये हुआ था, तो उन्होंने ये टेनिस जीता है। नेक्स्ट है इसरो ने लॉन्च किया है कम्युनिकेशन सैटेलाइट जिसका नाम है सी एम एस जीरो वन। हालांकि पहले इसका नाम कुछ और था, बाद में बदलकर इसको सी एम एस जीरो वन कर दिया गया है। चलिए डिटेल में देख लेते हैं एक बार। पहले इसका नाम क्या था भाई, ये था जी सैट ट्वेल्व आर, बाद में इसका नाम चेंज कर कर C M S zero one किया गया और इसको जो था P S L V C fifty से लॉन्च किया गया। और ये जो सी एम एस जीरो वन है ये रिप्लेस किसको करेगा, जी सैट ट्वेल्व को। आप देख रहे हैं नए का नाम जी सैट ट्वेल्व आर था, बदलकर सी एम एस तो किया गया, लेकिन ये रिप्लेस कर रहा है किसको, जी सैट ट्वेल्व को, जो कि 2011 के अंदर लॉन्च किया गया था। उसके बाद नेक्स्ट है first man to fly faster than the speed of sound Chuck Yeager passes away. तो भाई फर्स्ट आदमी जिन्होंने की साउंड ऑफ स्पीड, यानी कि जो स्पीड साउंड की स्पीड है उससे भी तेज जो थे फ्लाई किया था। फ्लाई करने का मतलब खुद नहीं उड़े थे भाई, एक उन्होंने एयरक्राफ्ट उड़ाया था। तो एयरफोर्स के थे यूएस के, यूएस के एयरफोर्स ऑफिसर जिनका नाम था चक येगर। ये एग्जाम में डेफिनेटली पूछा जाएगा क्वेश्चन भाई।
जो कि 1947 के अंदर फर्स्ट पायलट बने जिन्होंने ये उड़ान भरी। और एक एक्सपेरिमेंट इन्होंने किस एयरक्राफ्ट के थ्रू किया था? बेल एक्स वन एयरक्राफ्ट के थ्रू। तो इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। और हल्का सा एक्सपेरिमेंट भी मैंने इस वीडियो में किया है, क्योंकि पहले मैं एमसीक्यू लेके आता था, मैं एमसीक्यू नहीं लेके आ रहा हूँ। इन केस अगर आप लोग चाहते हैं कि मैं नेक्स्ट मंथ की वीडियो जो बनाऊँ एमसीक्यू के थ्रू बनाऊँ तो मैं वो भी करूँगा, लेकिन आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा। उसके बाद है कि इंडिया की तरफ से जो ऑफिशियल एंट्री है ऑस्कर के लिए वो मलयालम मूवी जल्लीकट्टू है। और इससे पहले 2019 के अंदर भी जो हमारी इंडिया की तरफ से ऑफिशियल एंट्री थी, इसका मतलब क्या है कि इंडिया की तरफ से ऑफिशियल एंट्री यानी कि इंडिया ने जो अवार्ड सेरेमनी है उसके अंदर इंडिया की तरफ से जो ऑफिशियल मूवी होगी उनकी, तो वो जल्लीकट्टू होगी 2020 के लिए। उसी तरह से 2019 में गली बॉय भेजी थी। नेक्स्ट है Singapore hawker culture gets UNESCO recognition. UNESCO की रिकॉग्निशन मिली है भाई किस चीज़ के अंदर, जो उनका स्ट्रीट फूड का कल्चर है। ये आप लोग देख सकते हैं किस तरह से ये लोग बिठा के मतलब कि किस तरह से वहाँ पर खाना खाया जाता है, तो इस चीज़ को जो कल्चर था उसको यूनेस्को रिकॉग्निशन मिली है, यानी कि उसको representative list of intangible cultural heritage of humanity के अंदर ऐड किया गया है। उसके बाद है भाई इससे भी बहुत ज़्यादा क्वेश्चन बनने वाले हैं, क्योंकि आईसीसी ने डिकेड 2020 अनाउंस कर दिए हैं। डिकेड 2020 मतलब क्या है कि पूरे 10 साल के, यानी कि जो 2011 से लेकर 20 तक का में जो भी खिलाड़ियों की परफॉर्मेंस रही है उस हिसाब से उनको अवार्ड दिए गए हैं। इस लिस्ट के अंदर सारे ही अवार्ड हैं, आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, और आप लोग कॉपी पेन लेके बैठे हैं तो सबसे बेस्ट है भाई वो। सबसे पहले कि जो ICC spirit of cricket award of the decade है वो एम एस धोनी को दिया गया है। आपको पता ही है कि इंडिया की तरफ से खेलते हैं। अब अगर मैं बात करूं ICC male cricketer of the decade कौन रहा है भाई, ये विराट कोहली रहे हैं। कई बार इस, इस अवार्ड को कई बार सर गारफील्ड सोबर अवार्ड भी बोल दिया जाता है, तो मतलब दोनों का सेम ही है। उसके बाद अगर ओडीआई क्रिकेटर की बात करें तो ये भी विराट कोहली हैं। T twenty cricketer of the decade ये राशिद खान अफगानिस्तान अफगानिस्तान के स्पिन बॉलर हैं भाई, बहुत अच्छी बॉलिंग करते हैं अभी। टेस्ट क्रिकेट की बात करूँ तो स्टीव स्मिथ। और अगर मैं ICC men's associate cricketer of the decade की बात करूँ तो ये काइले कोजर जो कि स्कॉटलैंड की तरफ से खेलते हैं। अब उसी तरह से अगर मैं वुमेंस की बात करूँ भाई, ये याद करना काफ़ी ईजी है क्योंकि एलिस पेरी जो है इनको काफ़ी तरह से इनके काफ़ी ज़्यादा अवार्ड जो है इन्हीं को मिले हैं भाई। ऑस्ट्रेलिया की ऑलराउंडर प्लेयर है, मैंने काफ़ी बार खेलते हुए देखा है इनको, तो काफ़ी बेहतरीन खेलती हैं ये भी। तो female cricketer of the decade Ellyse Perry, ODI में भी एलिस पेरी और टी ट्वेंटी में भी। लेकिन अगर एसोसिएट क्रिकेट की बात करें तो ये मिला है कैथरीन ब्राइस जो कि स्कॉटलैंड से खेलती हैं। ये आपको ऑलमोस्ट सारे नाम याद रखने होंगे, एग्जाम में किसी के बारे में पूछा जा सकता है, क्योंकि डिकेड है भाई, यानी कि दस साल में एक बार ही अनाउंस होता है ये, क्योंकि डिकेड दस साल से मिलकर ही बनता है। नेक्स्ट है Ratan Tata honoured with Assocham enterprise of the century award. तो ये प्राइज भाई इनको नरेंद्र मोदी ने दिया है और associated chamber of commerce of India जो है इसकी फुल फॉर्म है, तो ये दिया गया है रतन टाटा को।
नेक्स्ट है Kuldeep Hando appointed as Fit India Movement ambassador. तो भाई कोई भी मूवमेंट होती है तो मोस्ट प्रोबेबली उसका एम्बेसडर कोई ना कोई तो बनाया ही जाता है। तो जो फिट इंडिया मूवमेंट है वो श्रीनगर के जन्मे वुशु कोच हैं और ये जो है फर्स्ट द्रोणाचार्य अवार्डी हैं जम्मू एंड कश्मीर से, तो इसलिए इंपॉर्टेंट भी हो जाता है। जो लोग जम्मू एंड कश्मीर का एग्जाम देने वाले हैं इन फ्यूचर, उनके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है। तो कुलदीप हांडू जो हैं फिट इंडिया मूवमेंट के लिए एम्बेसडर चुने गए हैं। नेक्स्ट अभी इंडिया की फर्स्ट इंडिजिनस निमोनिया वैक्सीन आ गई है। हालांकि अभी कोविड के बारे में बात चल रही है, लेकिन निमोनिया की इंडिजिनस यानी कि इंडिया में वैक्सीन इसकी बन चुकी है। बात कर रहा हूँ मैं निमोनिया की, कोविड नाइन्टीन की नहीं। नाम क्या है इसका? निमो ओ सॉरी न्यूमोसिलियस, न्यूमोसिल जो है इसका नाम है। और देखने वाली बात यह है कि ये बनाई किसने है, ये इंपॉर्टेंट बहुत ज़्यादा है। पहली बात तो इसका नाम ही जानना बहुत इंपॉर्टेंट है, उसके बाद ये बनाई किसने है। तो ये बनाई है Serum Institute of India. Collaboration किसके साथ की थी? Bill and Melinda Gates Foundation and PATH के साथ। तो ये इंपॉर्टेंट पूछा जा सकता है भाई कि कौन से इंस्टीट्यूट ने बनाया है, तो ये सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया ने बनाया है। नेक्स्ट है मणिपुर के नोंगपोक सेकमाई पुलिस स्टेशन को बेस्ट इन इंडिया का अवार्ड मिला, यानी कि जब भी इसकी रेटिंग की जाती है तो मणिपुर के पुलिस स्टेशन का जिसका नाम है नोंगपोक सेकमाई, वो बेस्ट रहा है इंडिया के अंदर। और सेकंड मिला है तमिलनाडु के ए डब्ल्यू पी एस, यानी कि ए डब्ल्यू पी एस मतलब क्या है कि all women police station, Salem city के सुरमंगलम। बाकी लिस्ट आप लोग देख ही रहे हैं। नेक्स्ट है India invites UK Johnson as 2021 Republic Day chief guest. आपको पता ही है कि जब भी <clears throat> Republic day मनाया जाता है तब कोई ना कोई चीफ गेस्ट तो बुलाया ही जाता है। जैसे पिछली बार जो थे एशियान के मेंबर बुलाए गए थे, तो इस बार जो है इंडिया ने इनवाइट किया है यूके के प्राइम मिनिस्टर बोरिस जॉनसन को। हालांकि वो आएंगे नहीं आएंगे वो तो हमें आने वाले समय में पता ही लग जाएगा। हो सकता है कि कोविड करके ये कैंसिल भी हो जाए, लेकिन आने वाला समय बताएगा कि उनको वो आएंगे या नहीं आएंगे। और उसी तरह से जॉनसन ने भी जो है पीएम मोदी को जी सेवन समिट के अंदर बुलाया है, जो कि नेक्स्ट ईयर यूके के अंदर होगी। ये आप तस्वीर में देख रहे हैं भाई, वहाँ के पीएम है और इंडिया के पीएम। और अगर मैं बात करूँ 1993 में, यानी कि अगर 2021 में आ गए तो वेल एंड गुड है। इससे पहले भी 1993 के अंदर जॉन मेजर आए थे, रिपब्लिक डे पे आए थे चीफ गेस्ट, यानी कि उनके बाद 1993 के बाद 2021 में होगा कि कोई यूके के प्राइम मिनिस्टर ने विजिट किया है as a chief guest in Republic Day. Next one is Lieutenant General Rajiv Chaudhary become new director of new director general of BRO. BRO का मतलब क्या है भाई? Bro is बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन किसी के लिए रिस्पॉन्सिबल है भैया? Construction और maintenance of all border road including the frontier with China and Pakistan. यानी कि जो चीज़ें बॉर्डर के नज़दीक हैं वहाँ पे कंस्ट्रक्शन का काम जो है ब्रो ही करती है। तो राजीव चौधरी को इनका जो है सत्ताईसवां डायरेक्टर जनरल बनाया गया है। रिप्लेस किसको किया है? लेफ्टिनेंट जनरल हरपाल सिंह को, क्योंकि उनको क्या कर दिया गया है, न्यू इंजीनियर इन चीफ बनाया गया है इंडियन आर्मी का। दैट मीन्स वो पहले ब्रो के डायरेक्टर जनरल थे, लेकिन उनको इसका बना दिया, दैट मीन्स पोस्ट खाली हो गई थी, तो उनकी जगह पे राजीव चौधरी को डायरेक्टर जनरल बनाया गया। नेक्स्ट अभी रैंकिंग के बारे में बहुत बार क्वेश्चन आते हैं एग्जाम में कि ग्लोबल टेररिज्म इंडेक्स के अंदर इंडिया का रैंक आया है आठवां। इसका ये मतलब नहीं है कि भाई इंडिया इतना आतंक फैला रहा है या नहीं, इसका मतलब ये है कि ग्लोबल <clears throat> टेररिज्म इंडेक्स के द्वारा कि इंडिया मतलब कि ग्लोबली जो भी टेररिज्म हो रहा है उससे कितना ज़्यादा अफेक्ट हुआ है। सबसे ज़्यादा अफेक्ट कौन है भाई? अफगानिस्तान है। सातवें नंबर पर नाम आता है पाकिस्तान का, आठवें पर आता है इंडिया का। और अगर मैं बात करूं, सबसे नीचे आप देख रहे हैं भूटान। ऐसे काफ़ी कंट्रीज़ हैं जिनका अगर मैं पॉइंट सिस्टम बात करूं वो ज़ीरो पे है, तो दैट मीन्स उनको एक सौ पैंतीसवां रैंक मिला है, यानी कि तालिका में सबसे नीचे हैं वो। नेक्स्ट है एम डी एच ओनर महाशय धर्मपाल गुलाटी। आप लोगों ने देखा होगा भाई ये अंकल जी एम डी एच के मसाले सच सच में पूरा सच यही दिखाते थे। <laughs> चलो भाई देखते हैं अब क्या है the honour of M D H masala, क्योंकि इंपॉर्टेंट क्यों है, क्योंकि भाई इनको पद्म भूषण भी मिला था, तो इनका जो है अभी हाल ही में निधन हो गया था। नेक्स्ट है Uttarakhand CM Trivendra Singh Rawat inaugurated Suryadhar lake, यानी कि एक नई लेक बनाई गई है जिसका नाम है सूर्यधर लेक। तो भाई ये देहरादून के दोईवाला के अंदर जो है सूर्यधर लेक, लेक का नाम पूछा जा सकता है। नेक्स्ट है इंडियन आर्मी ने सक्सेसफुल टेस्ट फायर किया है land attack version of BrahMos missile. BrahMos के बारे में आपको पता ही होगा भाई, ब्रह्मपुत्र और मॉस्को। इंपॉर्टेंट क्या है इसके अंदर? पहली बात तो कि डीआरडीओ ने जो है इसकी एग्जिस्टिंग रेंज को बढ़ाया है, एक्सटेंड किया है, दो सौ अठानवे किलोमीटर से बढ़ाकर चार सौ पचास किलोमीटर कर दिया है। अब देखने वाली बात यह भी है कि ब्रह्मोस जो है कि universal long range super cruise missile बन गई है, जिसको कि धरती से, समुद्र से और हवा से कहीं से भी लॉन्च किया जा सकता है। तो एक बहुत बड़ी अचीवमेंट है इंडिया के लिए, अगर मैं डिफेंस पॉइंट ऑफ व्यू से बात करूं। Next one is Utkal Kumar Singh appointed as secretary general of Lok Sabha. तो भाई हमारे जो स्पीकर हैं ओम बिरला ने उनको, उन्होंने ये अपॉइंट किया है उत्कल कुमार सिंह को as a secretary general of Lok Sabha.
और इनसे पहले कौन थे भाई? स्नेहलता श्रीवास्तवा। उसके बाद है यूएस ने एयर क्वालिटी इंडेक्स जारी किया है, जिसके अंदर उन्होंने बताया कि लाहौर जो है दुनिया का सबसे पोल्यूटेड सिटी है। अब इसमें आपको एक फैक्ट देखने वाला मिलेगा इंटरेस्टिंगली, वो क्या कि लाहौर के बाद दूसरा नंबर है न्यू दिल्ली का, तीसरा नंबर है काठमांडू का। तो मेरे को हल्का सा इसमें एक पॉलिटिक्स थोड़ी सी ये नज़र आ रही है कि जो यूएस की साइड है वो अगर एशिया की बात करूँ, साउथ एशिया की, तो उनको जो है इस तरह हमारी साइड के ही जो देश हैं, जो सिटीज़ हैं, वो काफ़ी पोल्यूट लगती हैं। इसका मतलब ये हुआ कि ये पाकिस्तान हो गया इधर, अगर मैप की बात करूँ, ये इंडिया हो गया इधर, और इधर काठमांडू हो गया। इसका मतलब क्या है कि इस रीजन को छोड़ के बाकी सारा रीजन में पोल्यूशन तो होता ही नहीं है। तो काफ़ी ज़्यादा क्रिटि मतलब कि क्रिटिसाइज़ करना चाहूँगा इसको मैं कि यूएस के एयर क्वालिटी इंडेक्स के अंदर जो है इंडिया के आसपास के देशों को, आसपास के शहरों को ही पोल्यूट बताया गया है। नेक्स्ट है father of fibre optics Narendra Singh Kapany जो है पासिस अवे, यानी कि इनका हाल ही में निधन हुआ है भाई। इंपॉर्टेंट हमारे लिए क्या चीज़ है इसमें से, ये चीज़ कि उनको फादर ऑफ फाइबर ऑप्टिक्स बोला जाता था, क्योंकि जो आज लोग हम लोग हाई स्पीड इंटरनेट का मज़ा ले रहे हैं भाई, तो कहीं ना कहीं इनका भी इसमें बहुत बड़ा हाथ है। बाकी पर्सनल डिटेल मैंने यहाँ पे लिख दिया है, आप लोग चाहें तो वीडियो पॉज कर कर पढ़ सकते हैं। नेक्स्ट है मेजर हट ब्रिज, जिसका नाम जय हिंद रखा गया, किस लिए? सुभाष चंद्र नेताजी की 125वीं बर्थ एनिवर्सरी को मनाने के लिए। और कहाँ पर है भाई ये? वेस्ट बंगाल के अंदर। तो वहाँ की सीएम ममता बनर्जी ने ही ये काम किया है। नेक्स्ट है रणजीत सिंह दिसाले, जो कि पहले इंडियन बने हैं जिन्होंने, जिनको 2020 ग्लोबल टीचर प्राइज़ मिला है भाई। तो हालांकि इनके बारे में जितनी तारीफ़ करूँ उतनी कम है भाई। क्यों कम है? क्योंकि इन्होंने बहुत ही बेसिक से शुरू किया था, किस तरह से एजुकेशन को प्रमोट किया, यानी कि एक तरह से एजुकेशन को ना एंटरटेनमेंट बना दिया, जिससे कि बच्चों का ध्यान पढ़ाई के अंदर ज़्यादा लगे। क्यूआर कोड बनाए जिससे कि जो टेक्स्ट बुक हैं उसकी ऑडियो पोएम सुनी जा सके, वीडियो लेक्चर देखे जा सके, स्टोरी या असाइनमेंट, यानी कि उनको वर्चुअली भी देखा जा सके। और इन्हीं की वजह से इन्होंने इतना अच्छा इन्वायरमेंट बनाया लड़कियों के लिए कि हंड्रेड परसेंट अटेंडेंस रही थी। और जो इनको विनिंग प्राइज़ मिला था ना भाई, एक मिलियन डॉलर, यानी कि इसको अगर मैं इंडियन रुपीज़ में कन्वर्ट करूँ तो सेवन पॉइंट फोर होंगे। तो इन्होंने काफ़ी ज़्यादा जो इसमें से अमाउंट थी वो जो रनर्स अप रहे हैं ना उनको डोनेट कर दी थी कि कहीं उनका हौसला ना ख़राब हो जाए कि मेरे को, मैं जीता हूँ, उनको भी कुछ ना कुछ मिलना चाहिए। तो भाई जितनी तारीफ़ की जाए उतनी कम है भाई इस, इस इंसान की। नाम है रंजीत देसाले। नेक्स्ट है Gitanjali Rao become first ever Times kid of the year, यानी कि जो टाइम मैगजीन के बारे में आप सुना होगा, उन्होंने फर्स्ट टाइम जो था kid of the year announce किया जा किया था, तो इसलिए गीतांजलि राव को फर्स्ट एवर टाइम का kid of the year announce किया गया। इंपॉर्टेंट क्यों है? क्योंकि भाई ये इंडियन अमेरिकन है, इंडियन नहीं है, इंडियन अमेरिकन है, यानी कि अमेरिका के अंदर भारतीय मूल है। नेक्स्ट है आईसीएआर को king Bhumibol award soil day award मिला है।
आईसीआर का मतलब है Indian Council of Agriculture Research. और दिया किसने है भाई ये एफ ए ओ ने, यानी कि फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन, जिसका हेडक्वार्टर रोम इटली के अंदर है। ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है। और इसके जो हेड हैं वो है क्यू डेंग्यू। नेक्स्ट है राजकमल झा को रविंद्रनाथ टैगोर लिटरेसी प्राइज मिला है भाई। Next one is Jehan Daruvala become the first Indian to win F two race. अब इंपॉर्टेंट क्यों है? क्योंकि वही फर्स्ट इंडियन बने हैं एफ टू रेस जीतने वाले, और नाम है इनका जेहन दारूवाला। नेक्स्ट है Anil Soni appointed as the CEO of W H O foundation. हालांकि जो डब्ल्यू एच ओ फाउंडेशन अभी मई 2020 के अंदर ही लॉन्च की गई थी, और ये क्या है, एक इंडिपेंडेंट ग्रांट मेकिंग एजेंसी है जो कि जेनेवा स्विट्जरलैंड के अंदर है। तो नाम है भाई अनिल सोनी, जिसको कि सीईओ बनाया गया है इसका। नेक्स्ट है ग्वालियर और ओरछा को यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज सिटी लिस्ट के अंदर ऐड किया गया है। दैट मीन्स अब इंडिया का नंबर बढ़कर 40 हो गया, यानी कि भारत से 40 ऐसी साइट्स हैं जो यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज का दर्जा पा चुकी हैं। दो सिटी और ऐड कर दिया आप, ग्वालियर और ओरछा। नेक्स्ट है उड़ीसा जो है वो मैन वर्ल्ड हॉकी होने वाला है जो 2023 के अंदर वो भी होस्ट करेगी। आप लोगों को पता है कि 2018 के अंदर भी उड़ीसा भुवनेश्वर ने इसको जो था होस्ट किया था, तो 2023 के अंदर भी उड़ीसा ही इसको होस्ट करेगा for second consecutive time. Next है कैरोलिना अरोजो, इनको 2020 Ramanujan prize for young mathematician दिया गया है। नाम याद रखिएगा, आपको एग्जाम में डेफिनेटली आपसे पूछा जाने वाला है। कैरोलिन अरोजो किस लिए? For his work focus on birational geometry. तो भाई एक ऐसा सब्जेक्ट है जो मेरे को कभी समझ ही नहीं आया। ज्योमेट्री में मेरा सिटी विटी गुल हो जाती थी, ज्योमेट्री मेरे को कभी समझ ही नहीं आया, इवन आज भी नहीं समझ आई है। अगर कोई है मेरे को पढ़ा सकता है तो भाई welcome है, मेरे को ज्योमेट्री के बारे में प्लीज़ पढ़ाओ यार। नेक्स्ट है बजरंग पूनिया एंड एलेविनल, इनको जो है sports person of the year के अवार्ड से नवाजा गया है। ये जो लिस्ट आप पूरी देख सकते हैं कि sports person of the year female के लिए, मेल के लिए, और best state performing sports award के अंदर मिला है मध्य प्रदेश को, और best company promoting support private sector ये मिला है अनिल कुंबले जी को। तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। उसके बाद अगर मैं ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स के बारे में बात करूँ तो इंडिया का रैंक है इसके अंदर 131, और टॉप किसने किया है? नॉर्वे ने, second one is Ireland, Switzerland, Hong Kong. और 189 में से इंडिया का रैंक तो 131 है, जो वन थर्टी, वन एटी नाइन्थ है वो नाइजर का है।
नेक्स्ट वन इज़ लक्षद्वीप बना है इंडिया का पहला यूटी यानी कि यूनियन टेरिटरी जो कि 100% ऑर्गेनिक है। इसका मतलब क्या है भाई कि वहाँ पे जो भी प्रोड्यूस उगाया जाता है उसके अंदर कोई भी केमिकल या कोई भी ऐसा फर्टिलाइज़र यूज़ नहीं किया जाता है, यानी कि टोटली वो 100% जो है ऑर्गेनिक है। इससे पहले अगर मैं बात करूँ तो इससे पहले अगर कोई स्टेट बनाया तो वो सिक्किम है। अगर यहाँ पे स्टेट और यूटी को मैं लिख दूँ तो सेकंड आएगा कि क्योंकि पहला सिक्किम है। अगर मैं स्टेट कैंसिल कर दूँ, यूटी पूछूँ तो मैं यूटी में पहला नंबर दूंगा इसको, क्योंकि पहला यूटी ये है। इंडिया के अंदर शहर यूटी काउंट करेंगे, स्टेट और यूटी काउंट करेंगे फिर तो सेकंड रहेगा, लेकिन यूटी ये पहला है। और कैपिटल क्या है इसकी? करावती। उसके बाद है ह्यूमन फ्रीडम इंडेक्स के अंदर इंडिया का रैंक जो है ट्रिपल वन रहा है आउट ऑफ 162 कंट्री, और इंडिया का 2019 के अंदर रैंक था 94। नेक्स्ट है इंडिया के विद्युत मोहन को young champion of the earth, जो कि यूनाइटेड नेशन का जो इन्वायरमेंट प्रोग्राम है वहाँ पर इनको ये अवार्ड दिया गया है। तो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है ये। और एनुअली ये प्राइज़ जो है 7 एंटरप्रेन्योर्स को दिया जाता है जिनकी एज बेसिकली अंडर 30 होती है, यानी कि 30 से कम होती है। तो इंडिया के विद्युत मोहन उनमें से एक हैं। नेक्स्ट है डोनाल्ड ट्रंप ने पीएम मोदी को ऑनर किया है, जो यूएस का टॉप जो एक तरह से हाईएस्ट ऑनर है यूएस का, लेजन ऑफ मेरिट। अब देखने वाली बात यह है कि भाई पीएम मोदी ने जो एक तरह से इलेक्शन कैंपेन था काफ़ी ज़्यादा हेल्प की थी ट्रंप की। वो कैसे? आपने ये भी सुना होगा कि हाउडी मोदी प्रोग्राम हुआ था यूएस के अंदर, और फिर डोनाल्ड ट्रंप को इंडिया के अंदर बुला के पहले तो उसको नाम उसका जो था केम छो ट्रंप रखा था, बाद में उसका नाम बदलकर नमस्ते ट्रंप कर दिया गया था। अभी आई थिंक ये लॉकडाउन से पहले की बात है, मार्च 2020 की। तो काफ़ी ज़्यादा कैंपेनिंग तो की थी, जीते नहीं वो अलग बात है, लेकिन हाल ही में उसके बदले में ट्रंप ने जो है यूएस का टॉप ऑनर दे दिया गया है पीएम मोदी को। तो आप ये देख रहे होंगे भी ये पीएम मोदी तो नहीं जिनको दिया जा रहा है, क्योंकि ये इंडिया के एम्बेसडर हैं यूएस के अंदर तरनजीत सिंह संधू, उनको ये अवार्ड दिया गया है, मतलब कि पीएम मोदी के बिहाफ पे इनको दिया गया है। उसके बाद बात करेंगे BBC sports personality of the year 2020, तो ये दिया गया है लुइस हैमिल्टन को। आपने इनका नाम फार्मूला वन रेसिंग के अंदर सुना ही होगा, लुइस हैमिल्टन। और ये अवार्ड इनको 2014 के अंदर भी मिल चुका है, यानी कि इनको सेकंड टाइम मिला है। नेक्स्ट है एक बुक है जिसका नाम है कोविड नाइन्टीन सभ्यता का संकट और समाधान। ये इमेज देखकर आप लोग अगर पहचान रहे होंगे तो मैं बात कर रहा हूँ भाई नोबल लॉरेट, इनके 2014 में इनको नोबेल पीस प्राइज मिला था, नाम है इनका कैलाश सत्यार्थी। तो इन्होंने ये बुक जो है रिलीज़ की है, यानी कि पब्लिश की है।
प्रभात प्रकाशन ने। ऑथर आपको पता ही है, नाम है कैलाश सत्यार्थी। इन्होंने बेसिकली कोविड नाइन्टीन के टाइम की बात की है कि किस तरह से पेंडेमिक ने education system, business, politics, public safety, foreign policy, law, medicine, economy और किस तरह से कंट्री की डेवलपमेंट को <clears throat> इन्फ्लुएंस किया था कोविड नाइन्टीन ने। उसके बाद है इंडियन इंडिजिनसली डेवलप्ड, यानी कि भारत के अंदर बनने वाली आकाश मिसाइल को एक्सपोर्ट करने की कैबिनेट अप्रूवल मिल गई है। याद रखने वाली बात है क्या है कि आकाश एक short range surface to air missile है और इसकी रेंज जो है 25 किलोमीटर है। इंडियन एयरफोर्स के अंदर इसको 2014 में शामिल किया गया था और आर्मी के अंदर 2015 के अंदर। हमारे लिए देखने वाली बात यह है कि ये इंडिया की बनी हुई मिसाइल है जिसको कि दूसरे देशों के अंदर भी भेजा जाएगा, यानी कि एक्सपोर्ट किया जाएगा। नेक्स्ट है Hemant Kumar Pandey gets DRDO scientist of the year award. ये अवार्ड मिला क्यों इनको भाई? डेवलपिंग सेवरल हर्बल मेडिसिन, यानी कि उन्होंने एक पॉपुलर ड्रग भी बनाया है लुकोस्किन ड्रग। भाई ड्रग बेसिकली क्या होता है, एक तरह की, आपने कई बार देखा भी होगा कि केमिस्ट एंड ड्रगिस्ट लिखा होता है। ड्रग कोई बुरी चीज़ नहीं है भाई, लेकिन अगर इसको एक्सेसिव अमाउंट में ली जाए और डेली लिया जाए तब ये एक तरह से हार्म हो सकता है, नशे की लत लग सकती है। लेकिन बेसिकली इसका काम क्या था भाई, किसी ना किसी तरह से हमारे किसी ना किसी डिजीज़ को ठीक करना। तो उन्होंने एक ड्रग बनाया था जिसका नाम था लुकोस्किन। किसकी ट्रीटमेंट के लिए? ल्यूकोडर्मा, यानी कि ये स्किन से रिलेटेड डिसीज़ है, तो इसीलिए इनको साइंटिस्ट ऑफ द ईयर का अवार्ड दिया गया। नाम है हेमंत कुमार पांडे। तो भाई ये थे हमारे टॉप कुछ Current Affairs जिनकी एग्जाम में आने की संभावनाएं बहुत ज़्यादा हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक भी करें और शेयर भी करें ताकि और भी लोग हमारी वीडियो के साथ, हमारे चैनल के साथ जुड़ पाएँ। तो चलिए, थैंक्स फॉर वॉचिंग। कोई क्वेरी है आपकी तो कमेंट सेक्शन में लिख के मुझे बताइएगा। मिलेंगे नई वीडियो के अंदर जल्द ही। जय हिंद, जय भारत।